नमस्कार दोस्तों, Love Mantra Upay YouTube channel में एक बार फिर से आपका स्वागत है। अट्रैक्शन, लव अट्रैक्शन का मंत्र, kamdev mantra बताने जा रहा हूं, जो कि लव अट्रैक्शन का यानी कि प्यार से संबंधित है। लव अट्रैक्शन का मतलब समझते हैं कि किसी को अपनी ओर आकर्षित करना और उस पर वशीकरण करने की बजाय आप स्वयं पर काम करें। आप स्वयं पर एक ऐसी प्रक्रिया को करें, सुबह शाम लगातार तीन दिन कर लें। आप स्वयं पे इस टोटके को आजमाएं किसी और पे करने के बजाय, तो इसके अंदर आपके अंदर असीम अट्रैक्शन शक्ति यानी कि आकर्षण का सिद्धांत जो होता है वह लागू हो जाता है और आकर्षण शक्ति आपके अंदर एक पैदा हो जाती है, जो एक कि कामदेव के मंत्र से कामुकता की ही वह अट्रैक्शन शक्ति है, जिससे कि इंसान के शरीर के अंदर एक अतरंगी ऊर्जाएं और शक्तिवान बनती है। इस प्रयोग के बाद सामने वाला इंसान जो होता है, चाहे नर नारी यानी कि स्त्री पुरुष, वे अपने आप को आपकी ओर आकर्षित कर होने से रोक नहीं पाते। वे अपने आप को आपके प्रेम जाल में, आपके प्यार में आने में से खुद को रोक नहीं पाते। लेकिन यह टोटका करना लगातार तीन दिन अपने आप पर है, तो इसके अंदर आपको किसी अन्य के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। सबसे बड़ी सुविधा है आप खुद पर प्रयोग करें। और वैसे भी बहुत बड़े बुजुर्ग कहते हैं कि अगर आपको किसी को पाना चाहते हैं, अपनी कदर बढ़ाना चाहते हैं, तो आपको स्वयं पर काम करना चाहिए। अन्य किसी को इम्प्रेस करने की बजाय, अन्य किसी को अपनी ओर लाने की बजाय आपको अपने आप पर काम करना चाहिए। आगे बढ़ने से पहले मेरा आपसे निवेदन रहेगा, हाथ जोड़कर, क्या अब तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। वीडियो अच्छा लगे इसे लाइक शेयर जरूर करें, उन लोगों तक पहुंचाएं जिनके जीवन में आकर्षण की कमी है, प्रेम की कमी है, लोग वैल्यू नहीं करती, इज्जत नहीं करते, कुछ इंपॉर्टेंस मिलती, उनके लिए खास करके है। चाहे आप क्लास में हो, बिजनेस में हो या अन्य किसी भी रिश्ते में हो, आपकी कदर नहीं है तो आपको अपने आप पर काम करना चाहिए। आपके जिससे आप प्रेम करते हो उसको आपकी कदर नहीं है, तब भी आपको अपने आप पे कार्य करना चाहिए। तो इस कार्य को आप शुक्रवार से शुरू करें, तीन दिन लगातार करें। हो सके तो सोमवार से भी शुरू कर सकते हैं, बुधवार तक आप इस कार्य को संपन्न करें, लेकिन सुबह शाम दोनों समय करना है। आपको एक पात्र के अंदर रेतीली मिट्टी लेकर आनी है। इतनी रेतीली मिट्टी एक पात्र के अंदर लानी है जिसके अंदर आप चाहें तो अपने दोनों हाथ रख सकें, दोनों पैर रख सकें। ठीक है, आपको एक मिट्टी का दीपक जलाना है जो आप चमेली के तेल से जलाएं। एक पात्र में आपको जल हमेशा भरकर रखना है। इसके साथ ही विद्या के द्वारा नहा धोकर स्नान आदि कर कर सुबह के समय, जैसे ही आप संध्या काल से शुरू कर सकते हैं, सुबह के समय शुरू कर सकते हैं, वह आपका है। आपको छह बार इस प्रक्रिया को मात्र छह बार करना है, याद रहे छह बार आप इस प्रक्रिया को करें। आपको सबसे पहले दिन आपको क्या करना है कि अपने दोनों हाथ रखकर उस कामदेव के उस एक मंत्र का जाप करना है। ओम कामदेवाय आकर्षणीय शक्ति नमो नमः। ओम कामदेवाय आकर्षणीय शक्ति नमो नमः। इसका आपको इक्यावन बार जाप कर लेना। जाप कर देने के बाद इसके अंदर आपको इस दीपक को रखना है, इस जल को रखना है और इसके 21 चक्कर निकालने हैं आपको। 21 चक्कर, 21 चक्कर निकाल देना है। जैसे ही आप सुबह उठें, यानी कि शाम को कर रहे हैं तो शाम की टाइम ले लें, सुबह कर रहे हैं तो आप शाम, शाम से ही शुरू करें, अति उत्तम रहेगा। तो आपको क्या करना है, रात्रि के लिए इन सभी चीज़ों को वैसे के वैसे छोड़ देना है, इसे कोई हाथ ना लगाए। सुबह उठे तो सबसे पहले आपको बिल्कुल कुछ खाए पिए बिना सीधा आपको इस जल को ग्रहण करना, पी लेना है और तुरंत इस पात्र को भरकर इसके अंदर ही रख देना है। उसके बाद आपको तुरंत अपने दोनों पैर रखने हैं। सुबह उठने के बाद बेड से उतरते ही आपको इस पर दोनों पैर रखने, इस दीपक को आप बाहर रख दें, इस पात्र को भी बाहर रख दें, दोनों पैर रखें और फिर आप उस मंत्र का जाप करें, ओम कामदेवाय आकर्षण शक्ति नमो नमः। बस इसका फिर से इक्यावन बार जाप करें और आप वापस से इस दीपक को जलाकर और इस जल को भरकर रख दें। संध्या काल में फिर से ऐसे ही दोहराएं। ऐसा लगातार आप छः बार करें, यानी कि तीन दिन के अंदर छः बार हो जाएगा। और फिर इस रेत को जाकर किसी बहते हुए जल में प्रवाहित कर दें, इस पात्र सारी सामग्री को। और फिर आप तीन दिनों के बाद जो आपके अंदर आकर्षण शक्ति होगी, जो बदलाव होगा, वो आप स्वयं महसूस करेंगे। एक एनर्जी, एक शक्ति का आपके चेहरे पर ग्लो आ जाएगा। लेकिन इन तीन दिन के दौरान आपको किसी प्रकार का किसी से संभोग करने नहीं करना है, शराब, मांस, अंडे आदि का सेवन नहीं करना, किसी से धक्का नहीं करना। इसके अलावा अगर आपके जीवन में कोई समस्या चल रही है और आप उसका उचित समाधान चाहते हैं तो आप हमें कॉल व्हाट्सएप करें। कॉन्टैक्ट नंबर स्क्रीन पर दिखे। इसी साथ आपसे इजाज़त चाहूँगा। धन्यवाद।